हेलो दोस्तों, हम सबको पता है कि सिग्रेट हमारे लिए कितना हानिकारक है, लेकिन फिर भी आप में से कई लोग सिग्रेट तो जरूर पीते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि सिग्रेट बनाते वक्त उसमें ऐसा क्या मिलाया जाता है, जिससे कि वो कैंसर कारक हो जाता ह तो दोस्तों आज इस वीडियो में सिगरेट कैसे बनता है और सिगरेट के बनने से पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है दोस्तों सिगरेट का मेन इंग्रिडिन्स तमाकू होता है जिससे कीटो में को लीव से प्राप्त किया जाता है सिगरेट बनाने की प्रक्रिया में सबसे पहले तंबाकू को तैयार किया जाता है जिसके लिए तंबाकू के नरसरी को सेंटर पास में तैयार किया जाता है और जब यह तैयार हो जाते हैं तब इन्हें उखाद दव अचकर खेतों में बोया जाता है तमबाकू के फसल को तैयार होने में तीन से चार महीने का समय लगता है जब ये तैयार हो जाते हैं तब इनकी पत्तियों को तोड़ कर इकठा कर लिया जाता है और इन्हें सुखाने के लिए फैक्टरियों में लाया जाता है जहां इन पत्तियों में धागे की मदद से लकड़ी के सहारे लटका दिया जाता है और इन्हें सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है कुछ दिन बाद जब ये सूख जाते हैं तब इन्हें उतार कर एक जगह जमा कर लिया जाता है और आगे इनको भेज दिया जाता है जहां पर सिकुद्धे हुए पत्तों को सीधा किया जाता है और सड़धे गले, पत्तों एवं सूखे पत्तों को अलग-अलग कर दिया जाता ताकि cigarette best quality की बने अब इन सभी तंबाकू को cigarette बनाने वाली फैक्टरियों में एक्सपोर्ट कर दिया जाता है जहां पर सबसे पहले इन तंबाकू को ब्लॉंड किया जाता है जिससे की तंबाकू के छोटे-छोटे टुकड़े हो जाते हैं तो अब तंबाकू बनकर तयार है अ तो अब final step में cigarette बनने के लिए तयार है इसके लिए special rolling paper का use किया जाता है इन paper के roll को ये machine तयार करती जाती है और ये machine इस cigarette में एक तरफ से तंबाकू और दूसरे तरफ से filter tip को डाल देती है तो अब cigarette बनकर तयार है अब इन सभी cigarette को final inspection के लिए इस machine से गुजारा जाता है जि फाइनली इन्हें packing के लिए भेज दिया जाता है जहां इन्हें डब्बे में pack कर दिया जाता है तो दोस्तों इस तरह से तयार हो जाती है cigarette दोस्तों हमें comment करके जरूर बताईएगा कि आप cigarette पीते हैं या नहीं या आप कौन सी company का cigarette पीते हैं और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like जरूर करे